कढ़ाई में बिना तले आप एक गोलगप्पे जैसी हेल्दी फुल्की बस एक सीक्रेट ट्रिक से बना सकते हो। अब वो कैसे, ये तो आपको वीडियो देखने पर पता ही चल जाएगा। मैंने यहाँ पर ओवरनाइट सोक की हुई दो कटोरी मूंग दाल ली है। अगर आप ओवरनाइट सोक ना कर पाओ तो गर्म पानी में इसको तीन से चार घंटे के लिए सोक करके भी बना सकते हो, पर ओवरनाइट सोक करना ज़्यादा अच्छा रहता है। तो दाल को ग्राइंडर जार में डालने के बाद अदरक, नमक, आधा टेबलस्पून चाट मसाला और आधा टेबलस्पून हल्दी और पानी डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। पानी आपको ज़्यादा नहीं डालना है और बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी स्मूथी रखनी है। अगर आप ज़्यादा पानी डाल देंगे तो कोई भी फुल्की अच्छी नहीं बनेगी। अब ये सीक्रेट ट्रिक मतलब कढ़ाई की जगह हम अप्पे पैन का यूज़ करेंगे। तो इसके सब ब्लॉक्स को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। आप लोग देख ही सकते हो कि मैंने कितना कम ऑयल का यूज़ किया है यहाँ पर। अगर आप इसको कढ़ाई में तलते हो तो तेल भी ज़्यादा वेस्ट होते हैं और शायद ही उतनी हेल्दी भी नहीं बनती। तो हर एक ब्लॉक को ऑयल से ग्रीस करना है, क्योंकि अगर नहीं किया तो बैटर चिपक जाएगा। अब सारे ऑयल ब्लॉक्स को बैटर से फिल कर देंगे और बस दो से तीन स्पून हर ब्लॉक्स में डालेंगे ताकि कोई भी बैटर ओवरफ्लो ना हो। अगर ज़्यादा बैटर ऊपर तक भर देंगे तो फुल्की फूलेगी कैसे, इसलिए ध्यान रखना है कि आप पेशेंटली इसको भरें और फूलने की जगह दें। वैसे तो इसको बनाने में सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं, पर अगर आप इसको थोड़ा ज़्यादा पकाना पसंद है तो आप इसे आठ मिनट तक भी लेट लगा कर रख सकते हैं और थोड़ी देर बाद इसको पलट कर देख सकते हैं। इतने हमारी फुल्की रेडी हो रही है। इसके लिए हम एक चटपटा सा पानी बना लेते हैं। मैंने यहाँ पर फ्रेश धनिया लिया है और धनिया लेकर उसकी डंठल हटा ली। अब मिक्सर जार में धनिया, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, कच्चा आम और नींबू डालकर पानी डालकर पीस लो। इस चटनी का मेन इंग्रेडिएंट कच्चा आम है, इसलिए कच्चे आम को तो बिल्कुल भी स्किप ना करें। कच्चे आम से पानी एकदम स्ट्रीट स्टाइल और खट्टा और टेस्टी बनता है। अब पानी तो बन गया, तो इतने हम अपनी फुल्की भी देख लेते हैं। तो पाँच मिनट होती हमारी फुल्की एक साइड से रेडी हो गई है। तो एक बार और सब फुल्की को पलट लेंगे। इस तरह अप्पे पैन में बनाने से यही फ़ायदा है कि आप कम से कम तेल में इसका मज़ा उठा सकते हैं। ये dal phulki इतनी ज़्यादा रिफ्रेशिंग होती है कि आपकी गट हेल्थ को ये खुश कर देती है। तो सारी फुल्की पलटने के बाद ढककर दो मिनट और रख देंगे। अब बहुत आराम से इसको पलट रही हूँ, जिससे एक साइड से अगर छिपकी हो तो उतर जाए। देखो फूल तो गई है हमारी फुल्की। सारी फुल्की ऐसी पलटने के बाद इसको दूसरी साइड सिकने के लिए दो मिनट रख देंगे। दो मिनट बाद दोनों साइड से फुल्की रेडी हो गई है। अब बारी है इसका फाइनल रिजल्ट आपको दिखाने की। अब जो चटपटा पानी बनाया था उसे बॉल में डालकर वन टेबलस्पून चाट मसाला, आधा टेबलस्पून जीरा पाउडर, आधा टेबलस्पून रेड चिली फ्लेक्स और बूंदी और दो गिलास ठंडा पानी डालकर आइस क्यूब डाल लें और फिर फुल्की डालें। अगर आप चाहें तो इसे गर्म पानी में भी भिगोकर रख सकते हैं। तो प्याज के लच्छे, चिली फ्लेक्स और धनिया से गार्निश करके इसे ठंडा ठंडा सर्व करें और ऐसी और रेसिपीज़ के लिए total tasty को सब्सक्राइब कर लें।